भारतीय इतिहास की कहानियाँ तो हम सबने बहुत सुनी होगी, लेकिन भारत की जो foreign policy है वो कैसे इवॉल्व हुई है उसकी बातें हमें कितना पता है या हम कितनी बातें जानते हैं। दोस्तों मेरा नाम है संदीप और आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे जो भारत की foreign policy है वो इवॉल्व हुई है नेहरू जी के वक्त से मोदी जी के वक्त। तो आपको पता है भारत आज़ाद होने से पहले ब्रिटिशर्स के कब्जे में था और वो लोग यहाँ की बहुत सारी चीज़ें डिफाइन कर। तो आज़ादी के पहले कुछ इवेंट हुए थे जहाँ से हमें अंदाजा, चाहे वर्ल्ड वार वन हो वर्ल्ड वार टू हो, तो ब्रिटिशर्स कोशिश करते थे कि वो पूरे भारत का स्टैंड दिखाएं कि भारत किसके पक्ष में है विपक्ष में है। अब इस चीज को लेकर कांग्रेस वालों ने विरोध करा। 1921 में जो कांग्रेस की कमेटी थी उसने बोला कि देखो हमारी जो रियल भारत है हम और हमारी जो पॉलिसी है वो भारत की अलग होगी और ब्रिटिश जो कह रहे हैं उनके सपोर्ट में हम चीजों के नहीं है। तो एक इंडिपेंडेंट foreign policy बनाने के बारे में 1921 में उन्होंने बातें करी। फिर एक 1927 का जो मद्रास सेशन है उसके तहत भी भारत ने कहा कि देखो जो ब्रिटिश वाले पॉलिसीज दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो भारत की पॉलिसी है फॉरेन, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं, हमारी अपनी खुद की foreign policy है। और आज़ाद भारत के जो पहले शुरुआती दौर थे या उसके दौर की उसकी जो foreign policy थी वो दो तीन बातों पे केंद्रित, जैसे कैसे कॉलोनियल जो सिस्टम है उसका विरोध करना, रेसिज्म है उसका विरोध करना, और जो पीस वाली चीज़ें हैं सोवियत की तरफ थोड़ा झुकी हुई थी जो foreign policy थी। धीरे धीरे करके जब भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस के दौर पे, तो 1946 में ही नेहरू जी ने एक ब्रॉडकास्ट करा था जहां पे वो कॉलोनियलिज्म को एंड करने के बारे में बातें कर। जब भारत आज़ाद होता है तो उस समय भारत की जो हालत थी इकोनॉमिक तौर पर बहुत मजबूत नहीं थी। भारत ने एक विभाजन झेला था जहाँ पे धर्म के आधार पे एक राज्य बना था पाकिस्तान और सेकुलर स्टेट बना था भारत, और उस दौर में फिर भारत की foreign policy चालू हुई। अब इतना इकोनॉमिक तौर पे कमजोर हो चुका था भारत, तब भारत ने खासतौर पे नेहरू के अंडर जो foreign policy अपनाई वो बहुत आइडियलिस्ट थी। आइडियलिस्ट मतलब जो आदर्शवादी होती हैं। और ये अगर आप प्रेमचंद को पढ़ें, किसी को भी पढ़ें, जो इंसान गरीब होता है उसके पास पार तो होती नहीं उतना, मतलब अगर वो बाकी दुनिया के कंपैरिजन में थोड़ा सा कमजोर है वो, तो उसके पास आदर्श हो सकते हैं। और वो अच्छी स्ट्रेटजी थी कि आप आदर्श वाली चीजें करें। तो भारत ने उस दौर में पहला तो जो एफ्रो एशिया समिट्स होती थी, दोनों के बीच में लिंकेजेस हैं, उसको प्रमोट करने की कोशिश। नाम के बारे में अगर आपने सुना हो, non-alignment के बारे में, वो प्रमोट करा। Panchsheel एक पॉलिसी है जहां पे पांच प्रिंसिपल पे बेस करके रिलेशन बनाने वाली बातें हैं, वो नेहरू जी के वक्त में। तो ये सारी बातें काफी आदर्शवादी जो चीजें हो रही, जो दलाई लामा का आगमन है भारत में उसी दौर में हुआ। और फिर जो एक सबसे बड़ा इवेंट है नेहरू जी की foreign policy और उस दौर में, वो होता है उन्नीस सौ बासठ वाला जो युद्ध होता है चीन के साथ, और वो नेहरू जी के लिए सेटबैक था, उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन भी आता है और उनके आइडियलिज्म को भी लोग सवाल करते हैं कि आपने इतना आइडियलिज्म फैलाया हुआ था, चाहे चाइना को सपोर्ट करने को लेके है, तिब्बत पे स्टैंड को लेके, उसका नुकसान हुआ। तो ये नेहरू जी की foreign policy थी जो नाम और इन चीज़ों पे आधारित थी। उसके बाद एक दौर आता है लाल बहादुर शास्त्री जी का। उस दौर में दो की इवेंट होते हैं। पहला एक शास्त्री और श्रीलंका का एक पैक्ट होता है सिटीजनशिप के बारे में। दूसरा जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध होता है, जब शास्त्री जी ने लाहौर तक भेज दी थी सेना, उस युद्ध का जो समापन होता है वो ताशकंद में। ये दो जो की पॉलिसीज हैं शास्त्री जी की, उससे आप याद। फिर न्यूक्लियर जो प्रोग्राम शुरू हुआ था वो भी शास्त्री जी के दौर में शुरू। उसके बाद इंदिरा गांधी जी, उनके अंदर क्या था, वो थोड़ी रियलिस्ट थी, केवल बहुत आदर्श के बारे में, आइडियलिज्म के बारे में नहीं कंसर्न थी। उनके दौर में जो foreign policy के की इवेंट्स थे उनमें अगर देखें तो सबसे बड़ा जो इवेंट था वो था पाकिस्तान का विभाजन, पाकिस्तान का विभाजन हो जाता है बांग्लादेश और पाकिस्तान में, क्योंकि अवामी लीग एक पार्टी थी जो मुजीबुर रहमान की थी, वो जीत गई थी, उसको सत्ता नहीं मिल रहा था। तो बांग्लादेश के ऊपर जो दूसरी पार्टी थी पाकिस्तान की, उन लोगों ने अटैक करा, इंदिरा जी ने बांग्लादेश का सपोर्ट करा, उसके क्रिएशन में मदद करी और न सिर्फ मदद करी, उनके नब्बे हज़ार सैनिक भी कैद किए। और शिमला समझौता होता है जहाँ पे ये बातें तय होती हैं कि आज, आज से एलओसी जो होगा वो मेन बॉर्डर होगा और जो भी आपस की बातें हैं भारत पाकिस्तान की वो इस तरह से सुलझाएं। इंदिरा गांधी के दौर में जो रसिया के साथ USSR के साथ एक फ्रेंडशिप की ट्रीटी भी होती है, यूएसए के साथ उस दौर में उतने अच्छे संबंध नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद भी इंदिरा गांधी ने यूएस विजिट भी करा। और एक जो बड़ा इवेंट था वो था न्यूक्लियर जो टेस्ट होता है 1974 का, वो इंदिरा जी के वक्त। उसका एक दौर आता है जो हम लगभग इमरजेंसी के बाद वाला जो जनता पार्टी वाला दौर आता है, उस दौर में भी थोड़ी सी चीज़ें बदलती हैं, Atal Bihari वाजपेयी जी का योगदान होगा। उसके बाद आते हैं राजीव गांधी जी, उनमें अगर हम देखें कि क्या बदलाव आता है तो वो थोड़ा सा प्रो वेस्ट माने जाते थे, क्योंकि जैसे जो डिसआर्मामेंट वाला एक कंसर्न था यूएसए का इंडिया को लेके बहुत ज़्यादा, तो उसका वो सपोर्ट करते थे कि डिसआर्मामेंट होना चाहिए। फिर वो टेक्नोलॉजी को लेके बहुत कंसर्न थे, तो टेक्नोलॉजी थोड़ा सा वेस्ट में बेहतर थी, तो उधर से भी उनका झुकाव था वेस्ट की तरफ। और फिर चाइना के साथ जो रिलेशन हमारे ठीक होने के लिए हैं उसमें भी राजीव जी ने काफ़ी इनिशिएट करा, चीज़ें करी। तो उस दौर में भी कुछ चीज़ें बदल रही थी राजीव जी के दौर में, नरसिम्हा राव जी के दौर में, जब भारत अपनी इकोनॉमी को दुनिया के लिए खोलता है, लिबरल पॉलिसीज अपनाता है और वहाँ से फिर वेस्ट से उसकी नज़दीकियाँ भी बढ़ती, उसी दौर में USSR जो है ब्रेक हो जाता है। फिर भारत नई पॉलिसीज अपनाता है जिनमें से लुक ईस्ट वाली पॉलिसी भी है, और एक इसराइल के साथ इंडिया एक डिप्लोमेटिक जो भी रिलेशन है अपने शुरू करता है उन्नीस सौ तिरानवे के दौर में, और नई अपॉर्चुनिटीज़ भारत के लिए ओपन होने लग जाती हैं। फिर एक बड़ा इवेंट आता है Atal Bihari Vajpayee जी के दौर में जब न्यूक्लियर परीक्षण होता है टेस्ट, उसके बाद भारत के लिए चीज़ें थोड़ी सी ख़राब होती हैं क्योंकि यूएसए में क्लिंटन सैंक्शन लगा देते हैं भारत में, वो सारी चीज़ें होती हैं। फिर धीरे धीरे करके जब आप इवॉल्व हो रहे होते हैं, अटल जी का दौर आता है। अटल जी के दौर की कुछ खास बातें अगर हम foreign policy, तो जो पाकिस्तान के साथ संबंध थे उसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोग्रेस देखी थी, क्योंकि जब शुरू में आप बस डिप्लोमेसी देखेंगे, लाहौर डिक्लेरेशन देखेंगे, तो कहीं ना कहीं अटल जी ने एक स्टेट्समैन के तौर पर इस मुद्दे को सुलझाने के लिए काफ़ी कोशिश करी, लेकिन पाकिस्तान की नीयत में शायद चीज़ें प्रॉब्लम में थी। फिर वो कारगिल का युद्ध करना, मुशर्रफ का टेक ओवर और वो सारी चीज़ें, फिर उसके बाद इंडियन पार्लियामेंट में जो अटैक होता है उसके बाद अपनी सेनाओं को रेडी कर देना, फिर मुशर्रफ और अटल जी के बीच में एक पैक्ट होता है जिसे हम आगरा समिट भी बोलते हैं, जहाँ पे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के बारे में बातें होती हैं, कुछ सोल्यूशन निकालने की बातें करते हैं, तो वो सारी चीज़ें उनके दौर में हो रही होती हैं। और भारत का जो यूएस से रिलेशन है वो भी अटल जी के दौर में काफ़ी बेहतर हो, जिसमें जसवंत सिंह जी का बहुत योगदान है। फिर थोड़ा सा और आगे हम मूव करेंगे मनमोहन जी के दौर में, तो वहाँ भी कुछ खास बातें होती हैं। जो सबसे बड़ा इवेंट है उस दौर वो है, अगर हम बातें करें तो जो भारत और यूएस के बीच में न्यूक्लियर डील हुई थी, जो आज हमारी डिफेंस पार्टनरशिप हो रही है, उसका आधार कहीं ना कहीं वही था। भारत और यूएस पहले इतने नज़दीक कभी नहीं थे, इतना ट्रस्ट भी नहीं था, क्योंकि हम USSR और उन लोग के पास। तो उस दौर में जो 2008 का दौर होता है, वहाँ पे न्यूक्लियर पॉलिसीज़ और वो जो एक लिंकेजेस बनते हैं यूएस के साथ, वो उस दौर की खास बात है। फिर चाइना के साथ भी जो रिलेशन हमारे ठीक हो रहे होते हैं मनमोहन सिंह के दौर में, मुंबई का टेरर, वो भारत और पाकिस्तान के रिलेशन को जो चीज़ें ठीक ठाक होने की संभावना थी वो खत्म कर देती है और डायलॉग एकदम से बंद हो जाता। अब उसके बाद आते हैं Modi ji के आने से foreign policy में बहुत सारे बदलाव आए। अगर आप शुरुआती तौर पे देखेंगे तो इन्होंने भी थोड़ा आइडियलिज्म फॉलो करा, थोड़ा प्रैग्मेटिज्म भी फॉलो करा। जब भी ये सत्ता पे आए तो इन्होंने सारे जितने भी SAARC की कंट्रीज़ हैं उनको इनवाइट किया और एक अच्छा गेस्चर दिया कि हम सब नेबरहुड के साथ अच्छे से मिल के काम करना चाहते हैं, लेकिन हमारे नेबर्स को वो कहाँ मंजूर था, उनको कुछ ना कुछ दिक्कतें करनी है। फिर मोदी जी की जो पॉलिसीज़ हैं वो काफ़ी हद तक स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी, प्रैग्मेटिज्म और रियलिज्म पे आधारित। आज की जो खास बात है भारत की foreign policy की जो की चेंजेस देखने को मिले हैं, खासतौर पे मिडिल ईस्ट के साथ हम कैसे डील कर रहे थे, इजराइल और फिलिस्तीन का जो इशू है उसे डी हाइफनेट करा है, दोनों के रिलेशन हम लोग अलग करने की कोशिश कर रहे हैं मोदी के दौर में। फिर जो हमारा यूएसए के साथ रिलेशन है उसको भी अलग तरीके से हमने डील करा है, चाहे तो कुछ नई शुरुआत हुई है इस दौर में भी, तो उसको भी हमें याद रखना है। मोदी जी की वो जो foreign policy है वो फोर डी पे आधारित है। उनका कहना है कि देखो, डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी, डिमांड और डायस, मतलब है कि हम अपने डेमोग्राफी जो यंग पॉपुलेशन है उसका कैसे यूज कर पाएंगे उस पर फोकस करेंगे। लोकतांत्रिक अगर देश है, यूएसए जैसा देश है तो उसके साथ अच्छा डीलिंग होगा, चाइना लोकतांत्रिक नहीं है। फिर डायस्पोरा मतलब हमारी पॉपुलेशन जहाँ पे है उनके साथ कैसे डील करना है उस पर फोकस है। और फिर डिमांड मतलब हम एक बड़ा नेशन है जिसके पास इतनी पॉपुलेशन है, तो उन चीज़ों को ध्यान में रख के भारत की foreign policy बनाई गई है और उसी के तहत चीज़ें चल रही हैं। इस दौर में भी अगर हम फेजेस में देखें तो यहाँ पे भी पठानकोट का जो अटैक हुआ था, उसके बाद उरी का जो सर्जिकल स्ट्राइक है भारत ने किया, एक रियलिस्ट अप्रोच दिखाता है। फिर एक और इस दौर में जो भारत की foreign policy रही है वो ज़्यादा प्रैग्मेटिक और तो ये है कहानी इंडिया के foreign policy की, कैसे ये इवॉल्व हुआ है, कैसे एक एक फेजेस में की इवेंट हमने सिलेक्ट करे हैं कि एक बार हल्का सा आपको ओवरव्यू मिल जाए। फिर हम लोग कंट्री वाइज एक एक कंट्री का पिक करेंगे, इंडिया यूएस का रिलेशन, इंडिया पाकिस्तान का रिलेशन, लेकिन कहानी के तौर पे होगा, देखने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।